हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप Shopsy पर शॉपिंग करना चाहते हैं और यहाँ पर आप किसी भी प्रोडक्ट पर क्लिक करते हैं, उसके बाद यहाँ पर आपको इस तरह का मैसेज शो होता है, something went wrong, please try again later. तो यहाँ पर इस प्रॉब्लम को आप कैसे ठीक कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा। तो यहाँ पर दोस्तों कई बार अपने को इस तरह का एक मैसेज शो होता है। तो यहाँ पर इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए दोस्तों यहाँ पर आपको आना है बैक। बैक आने के बाद यहाँ पर आपको जाना है अपने मोबाइल के सेटिंग पर। सेटिंग पर जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा SIM card and mobile data का, तो आपको उस पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपके मोबाइल में जिस भी सिम से आपका नेट चल रहा है तो आपको उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे आना, नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा एक्सेस पॉइंट नेम का, तो आपको उस पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको ऊपर आना है, ऊपर आपको टू डॉट दिखेंगे तो आपको उस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा दोस्तों रीसेट एक्सेस पॉइंट, तो आपको उस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे एक पॉपअप शो होगा रीसेट एक्सेस पॉइंट, तो आपको उस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको आना है बैक। बैक आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे आना है और नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा ऐप मैनेजमेंट, तो आपको उस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर ऊपर एक और, आपको एक और ऑप्शन मिलेगा ऐप लिस्ट का, तो आपको उस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको आपका जो भी एप्लीकेशन है शॉप, उसको यहाँ पर आपको ढूंढ लेना है। यहाँ पर आपका एप्लीकेशन आ जाएगा Shopsy, तो उस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको जाना है स्टोरेज पर। स्टोरेज पर जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको उसका क्लियर डाटा कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको आना है बैक, और उसके बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा डेटा यूसेज डिटेल, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा डिसेबल मोबाइल डेटा। अगर आपके मोबाइल में बटन ऑफ है तो आपको ऑन करना है, अगर ऑन है तो आपको इसको ऑफ करना है। उसके बाद नीचे का आपको ऑप्शन मिलेगा बैकग्राउंड डाटा का, अगर आपके मोबाइल में ऑफ है तो आपको सिंपल सा इसको ऑन करना है। उसके बाद बैक आना है।
बैक आने के बाद यहाँ पर आपको अपना जो भी प्ले स्टोर है उसको ओपन करना है और यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है Shopsy. उसके बाद यहाँ पर अगर आपके प्ले स्टोर पर आपका Shopsy एप्लीकेशन में कोई भी अपडेट आ रहा है तो यहाँ पर आपको इसको अपडेट करना है। उसके बाद आपको इसको ओपन करना है तो यहाँ पर आपको ये प्रॉब्लम अब देखने को नहीं मिलेगी। तो इस तरह से इस प्रॉब्लम को आप ठीक कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।